हेलो लिसनर, आज के ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे स्ट्रोक कलर्स के बारे में। सपोज हमारे पास ये एक ऑब्जेक्ट है, हमने इसके ऊपर स्ट्रोक को अप्लाई करना, स्ट्रोक कलर को। उससे पहले हम देख रहे हैं यहाँ पर हमारे पास स्ट्रोक कलर जो वो नन है। हमने इस ऑब्जेक्ट के ऊपर स्ट्रोक कलर को अप्लाई करना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले ऑब्जेक्ट को हम सिलेक्ट करेंगे। हम ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हैं। ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ से स्ट्रोक कलर के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे हम स्ट्रोक कलर के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ से हम या तो यहाँ पे इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से हम अपने स्ट्रोक का कलर जो है चेंज कर सकते हैं। यहाँ से अगर आप नहीं चेंज करना चाहते, फॉर एग्जांपल अगर आप ये कलर देना चाहते हो और यहाँ से नहीं तो आप मॉडल कलर्स में जाकर भी सिलेक्ट कर सकते हो, जो हमारे कलर पिकर है। यहाँ से भी आप अपने कोई भी ऑब्जेक्ट का जो भी आप कलर लेना चाहते हो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो फॉर एग्जाम्पल। और नहीं तो आप यहाँ से राइट हैंड साइड में जो हमारा कलर है यहाँ से भी आप अपने स्ट्रोक कलर को इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से स्ट्रोक कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं। आप जो भी कलर देना चाहें वो इसको दे सकते हैं। ये आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे इसका इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है। यहाँ से अगर हम नन कर देंगे तो यहाँ पर कोई भी कलर नहीं होएगा अभी। अगर आप यहाँ से नहीं करना चाहते तो हमारे पास एक और ऑप्शन है, हम यहाँ पर ऊपर कंट्रोल पैनल में जाएंगे। यहाँ से भी हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ से हम अपने अकॉर्डिंगली भी कलर को चेंज कर सकते हैं। ये आपके सामने ये देख सकते हैं प्रीव्यू ये है। अगर आप चाहते हैं कि हम अपने स्ट्रोक का जो कलर जो है इसको कलर को हमने इसके वेट को हाई करना है। अगर हम देखेंगे स्वेचेस है हमारे पास, तो स्वेचेस में भी जाकर हम इसको कलर को चेंज कर सकते हैं। यहाँ से हम इसके स्ट्रोक का वेट को हाई करते हैं। इसके वेट को हाई करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से हमने कलर दे दिया मजेंटा। यहाँ से हम इसके स्ट्रोक को करेंगे। स्ट्रोक के ऊपर जब हम जाएंगे तो यहाँ से हम इसके वेट को इंक्रीज करेंगे। जैसे हम इसके वेट को इंक्रीज करते हैं, ये देख सकते हैं आप, फॉर एग्जांपल हम दे रहे हैं इसका वेट का टेन, तो ये आप देख सकते हैं हमारे पास ये टेन उसमें शो हो रहा है। फिर से हम ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे। ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद आप डायरेक्टली यहाँ से भी कर सकते हो इसके वेट को इंक्रीज और डिक्रीज, जितना आप चाहते हैं आप उतना इसको इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हो। अगर आप यहाँ से भी इसके वेट को इंक्रीज और डिक्रीज नहीं करना चाहते हो तो यहाँ पर जो हमारे पैनल्स हैं यहाँ पे हमारे पास स्ट्रोक शो होता है। यहाँ से जब आप क्लिक करोगे यहाँ से भी आप इसके वेट को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हो।
ऑप्शन देखेंगे, यहाँ से हम इसके वेट को इंक्रीज और डिक्रीज, यहाँ से यह बना हुआ और यहाँ पे हमें एक ड्रॉप डाउन लिस्ट भी बनी हुई है, देख सकते हैं आप। प्रीव्यू में हमारे पास यहाँ पर ये इस ऑब्जेक्ट में इम्प्लीमेंटेशन शो हो रही है। हम इसके वेट को इंक्रीज कर रहे हैं टेन पे। इसके बाद हमें नीचे ऑप्शंस आते हैं cap, corner, align strokes. Align stroke के ऊपर हमारे पास यहाँ पे क्लिक है align stroke to centre, align stroke to inside और align stroke to outside. For example अगर हम अलाइन स्ट्रोक टू इनसाइड करते हैं तो आपने देखा होगा कि लाइन का स्ट्रोक जो है वो इनसाइड पे आ गया है। अगर आप लाइन स्ट्रोक टू आउटसाइड करेंगे तो लाइन स्ट्रोक टू आउटसाइड आपको शो होएगा। अगर आप लाइन स्ट्रोक टू सेंटर करेंगे तो line stroke to centre means आपको तीनों ऑप्शंस में डिफरेंट डिफरेंट आपको प्रीव्यूज देखने को मिला। सेंटर, इनसाइड, आउटसाइड। वापस हम इसको सेंटर पे लाके क्लिक करते हैं। जैसे हम इसके ऊपर बाहर की साइड क्लिक करते हैं तो अब हम देख सकते हैं कि हमने स्ट्रोक कलर में यहाँ पर इस ऑब्जेक्ट को फिल किया है। हम इसको मिनिमाइज करते हैं। तो आज के ट्यूटोरियल में हमने ऑब्जेक्ट में सीखा कि हम स्ट्रोक कलर के साथ कैसे वर्क करते हैं। Thank you.